Hello everyone, welcome to Premier Competition Academy. अपने आज के daily current affairs के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं 11 से लेके 15 फरवरी तक की सभी इंपॉर्टेंट न्यूज। और शुरू करने से पहले अपना क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। लास्ट वीडियो में जो हमने पूछा था, what is the name of strait, strait यानी कि जल डमरू मध्य, connecting Persian Gulf and Gulf of Oman. Oman की खाड़ी और पर्सिया की खाड़ी जो फारस की खाड़ी है उसको जोड़ने वाला जो स्ट्रेट है जल डमरू मध्य, उसका क्या नाम है? राइट आंसर इसका है सी, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। तो इसको बोलते हैं स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। किस किस को जोड़ता है? पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान। इसको मैप में भी देख लेते हैं कहाँ पर है। ये आप वेस्ट एशिया का मैप देख रहे हैं और इसमें आप देख सकते हैं ये ईरान के और सऊदी अरेबिया के बीच में ये क्या है? पर्शियन गल्फ है और यहाँ हमारी गल्फ ऑफ ओमान है, ओमान के पास। और ये जो रीजन है, ये जो जलडमरू मध्य है, इसको क्या बोलते हैं हम? स्ट्रेट ऑफ होर्मुज। दो वाटर बॉडीज को जोड़ने वाला जो होता है उसको बोलते हैं हम स्ट्रेट। जो दो बड़ी वाटर बॉडीज हैं जैसे पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान, उनको ये जोड़ता है जलडमरू मध्य। तो ये है strait of Hormuz, Persian Gulf और गल्फ ऑफ ओमान को ये जोड़ता है। ये रीजन काफ़ी न्यूज में है वेस्ट एशिया का, तो इसको लेकर जो भी चीज़ें आए आपके सामने उसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज है जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं आगे। तो इसमें रेड सी हो, गल्फ ऑफ एडन हो, गल्फ ऑफ ओमान हो, पर्शियन गल्फ हो, इनकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। तो आज का वीडियो अपना स्टार्ट करते हैं भारत रत्न के साथ। दोस्तों भारत रत्न तीन और लोगों को दिया जाएगा। अभी दो लोगों को अभी अनाउंस किया गया था कुछ टाइम पहले, तीन और लोगों को ये दिया जाना है। वो कौन कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो कृषि वैज्ञानिक थे, पी वी नरसिम्हा राव पूर्व पीएम हमारे, और चौधरी चरण सिंह ये भी हमारे पूर्व पीएम है। तो तीन और लोगों को दिया। इस साल टोटल मिलाकर कितने हो गए? फाइव। ये पहली बार हो रहा है कि किसी एक ही वर्ष में पांच लोगों को भारत रत्न दिया जा रहा है। साल आपको याद रखना है 2024 में। इससे पहले केवल एक बार 1999 में चार लोगों को दिया गया था, नहीं तो ये मोस्टली मैक्सिमम जो है अभी तक तीन लोगों को ही दिया जाता है एक साल में। तो 1999 का रिकॉर्ड तोड़ दिया है हमने इस बार 2024 में पांच लोग हो गए। तीन तो ये लोग हैं, doctor M S Swaminathan, P V Narasimha Rao. M S Swaminathan को क्या बोलते हैं? भारत में हरित क्रांति का जनक, ग्रीन रेवोल्यूशन। ठीक है, इनके जो अचीवमेंट है उनके भी जान लेते हैं। जैसे पी वी नरसिम्हा राव, ये जो हमारे 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए, और चौधरी चरण सिंह ये फार्मर लीडर थे। तो इन तीन लोगों को दिया गया। इसके अलावा कर्पूरी ठाकुर जो बिहार के पूर्व सीएम थे उनको दिया गया, और लाल कृष्ण आडवाणी जो हमारे पूर्व डिप्टी पीएम और बीजेपी के लीडर हैं उनको। तो पाँच इन लोगों को दिया जाएगा और टोटल मिला के अब तक दिए जाने वाले भारत रत्न की संख्या कितनी हो जाएगी? 53। अगर इन तीन लोगों को भी हमने मिला लिया, फिफ्टियथ हमारे कौन है? लाल कृष्ण आडवाणी, ये भी याद रखिए। और इन तीनों को मिला ले तो 53 हो गए। भारत रत्न सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भारत का, और 1954 में इसको स्टार्ट किया गया था और सबसे पहले ये तीन लोगों को दिया गया था 1954 में, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचार्य और सी वी रमन। तो 1954 में इसको स्टार्ट किया गया और अभी तक ये 53 लोगों को दिया जा चुका है। हर साल इसको दिया जाना जरूरी नहीं है। लास्ट टाइम ये 2019 में दिया गया था और अब ये 2024 में दिया जा रहा है, लेकिन एक साथ ही पाँच लोगों को ये दिया जा रहा है। ये भी रिकॉर्ड बन गया इस बार। अब नेक्स्ट जो हमारी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है दोस्तों, ये सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है जिसके लिए पिटिशन फाइल की है किसने? सुब्रमण्यम स्वामी ने, बीजेपी के लीडर हैं ये, और ये इस तरीके की जो पिटिशन्स हैं वो फाइल करते रहते हैं। तो इस पिटिशन में इन्होंने क्या डाला है, इनका जो लॉजिक है वो ये है, जैसे आपको पता है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हमारा हुआ था 1976 में, और उसमें अदर अमेंडमेंट्स तो हुए थे कॉन्स्टिट्यूशन में, साथ ही जो हमारी प्रियम्बल थी, जो प्रस्तावना है कॉन्स्टिट्यूशन की, जो आप देख रहे हैं राइट साइड में, इसमें भी अमेंडमेंट किए गए थे। ये हम ओरिजिनल, ये मैंने ओरिजिनल वाली जो प्रियम्बल है हमारी, जब हमारा संविधान लागू हुआ था या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जिसको एडॉप्ट किया था 26 नवंबर 1949 को, ये वो वाली ओरिजिनल है। तो इसमें 1976 में जो अमेंडमेंट किए गए, फोर्टी सेकेंड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, उसमें ये जो आप देख रहे हैं सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, हमारी प्रस्तावना में ये दिया गया था प्रियम्बल में, और उसकी जगह यहाँ सोवरेन के बीच में दो वर्ड और जोड़ दिए गए, सोशलिस्ट और सेकुलर। कौन कौन से वर्ड? सोशलिस्ट और सेकुलर, दो वर्ड ये जोड़े गए। और यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं जो यूनिटी ऑफ नेशन लिखा है, यूनिटी के साथ यहाँ पर क्या जोड़ दिया गया? इंटीग्रिटी, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी। तो ये तीन वर्ड जोड़े गए थे हमारे प्रियम्बल में 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट करके। तो इसमें जो ये पिटीशन लगाई गई है, इसमें सुब्रमण्यम स्वामी का ये कहना है कि जो हमारा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था, जो हमारी ओरिजिनल प्रियम्बल थी, उसको जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एडॉप्ट किया तो वो डेट क्या थी? 26 नवंबर 1949। तो हमने ओरिजिनल ये एडॉप्ट की और अभी भी ये डेट जो है इसमें सेम बनी हुई है, जबकि हमने अपनी जो प्रस्तावना है उसको अमेंड कर दिया। तो या तो ऐसा होना चाहिए कि ये डेट भी अमेंड करी जानी चाहिए थी, जैसे हमने वो तीन वर्ड्स जो डाले 1976 में, तो उस समय यहाँ जो है ये डेट भी जिस डेट से फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हमारा लागू हुआ तो वही डेट यहाँ पर डाल देनी चाहिए, क्योंकि उसी डेट को ये जो प्रियम्बल आज हम देखते हैं वो एडॉप्ट हुई एक तरीके से, लेकिन जो डेट है उसको चेंज नहीं किया गया, ओनली ए वर्ड्स चेंज गए। तो ये उनका यहाँ पर लॉजिक है। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को वो इस आधार पर इनवैलिड घोषित करवाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा उनका लॉजिक ये है कि ये ऐसे टाइम पर किया गया जब ना तो कोई अपोजिशन थी, ना इसके ऊपर कोई डिस्कशन हुआ, और इसको पास कर दिया गया इमरजेंसी के टाइम पर। सबको जेल में भरा हुआ था गवर्नमेंट ने। तो उनके इस लॉजिक को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट भी इसके ऊपर सुनवाई में इंटरेस्ट ले रहा है और इसका जो रिजल्ट होगा वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों। तो याद रखिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को लेकर क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये न्यूज में है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में जो प्रियम्बल से रिलेटेड है हमारा, ये तीन वर्ड्स इसमें जोड़े गए थे, 1976 में ये हुआ था। ई एफ टी ए ये क्या है? यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, और इसमें चार देश हैं, स्विट्जरलैंड, आइसलैंड, लिचेंस्टीन और नॉर्वे। ये कहाँ पर है ई एफ टी ए में? ये स्विट्जरलैंड, और स्विट्जरलैंड के पास ही यहाँ पर छोटी सी एक कंट्री है ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड के बीच में लिचेंस्टीन। और आइसलैंड कहाँ पर है हमारा? ये आप देख सकते हैं आइसलैंड और नॉर्वे। ये तो ये चार कंट्री इसमें शामिल हैं यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन में। और इसके साथ फ्री ट्रेड को लेकर, एफ टी ए को लेकर, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर इंडिया की नेगोशिएशन चल रही है इसके साथ में। तो इस वजह से ये है चर्चाओं में। तो ई एफ टी ए को याद रखना है। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कितनी कंट्री है इसमें, चार कंट्री है और कौन कौन सी है वो भी हमने देख लिया है। सदा तनसीक, सदा तनसीक है ये इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई अभी बारह दिन तक ये चली, इसका समापन हो गया और ये राजस्थान में हुई। सदा तनसीक इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में हुई है। Nagorno Karabakh region, Nagorno Karabakh region जो है अजरबैजान और आर्मेनिया इनके बीच में डिस्प्यूटेड है। ये रेड वाला एरिया जो आप देख रहे हैं ये जो नगोर्नो काराबाख रीजन है, और इसकी वजह से यहाँ पर सिविलियंस की भी काफ़ी डेथ हो रही है, जो डिस्प्यूट चल रहा है, वायलेंस हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। और यहाँ इनके पास में आप देख सकते हैं जैसे रसिया का बॉर्डर यहाँ अजरबैजान से लगता है, इधर ये जॉर्जिया है पास में, इनके नीचे आ जाएंगे तो ईरान है। तो ये नगोर्नो काराबाख रीजन जो है काफ़ी न्यूज़ में बना हुआ है, यहाँ काफ़ी टाइम से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो इसको लेकर भी आ सकता है क्वेश्चन।
अमहारा रीजन ये भी इसी वजह से न्यूज़ में, ये भी डिस्प्यूटेड टेरिटरी बनी हुई है, बल्कि यहाँ तो सिविल वॉर टाइप का कुछ चल रहा है, दो देशों के बीच में नहीं है, एक ही देश के अंदर है। जैसे इथोपिया जो कंट्री है उसका ये अमहारा रीजन है, ये आप देख रहे हैं। यहाँ जो है एथनिक वायलेंस हो रहा है, यहाँ कुछ अलग एथनिसिटी के लोग रहते हैं, तो जो इथोपिया की गवर्नमेंट है और मिलिट्री है उसके साथ में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। अमहारा रीजन में यहाँ के लोकल जो लोग हैं, जो एथनिक लोग हैं, उन्होंने एक अपनी आर्मी बना ली है जिसको नाम दिया है फेनो। क्या नाम दिया है? फेनो, F A N O, फेनो। तो उसके साथ में इनका कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, जिसकी वजह से यहाँ सिविलियंस की भी काफ़ी डेथ्स हो रही हैं और जो ह्यूमन राइट्स बॉडीज़ हैं टाइम टू टाइम वो अपनी रिपोर्ट्स दे रही हैं, तो उसमें पता लग रहा है कि काफ़ी लोग यहाँ पर मारे जा रहे हैं इस वायलेंस की वजह से। तो इस वजह से ये भी चर्चाओं में बना हुआ है। तो अमहारा रीजन अपने को याद रखना है, कहाँ पर है? इथोपिया में। इथोपिया अफ्रीकन कंट्री है, ये आप देख रहे हैं। और इथोपिया की कैपिटल जो है Addis Ababa, Addis Ababa. India Bangladesh joint winner बने हैं सैफ अंडर 19 वोमेन चैंपियनशिप में। सैफ यानी कि South Asia football federation, football का टूर्नामेंट था ये अंडर 19 का, और ये कहाँ? बांग्लादेश में हुआ, ढाका में। तो इसमें जॉइंट विनर बने इंडिया और बांग्लादेश अंडर 19 वोमेन्स चैंपियनशिप में। आर्टिकल 176 ये किस लिए न्यूज़ में है? ये जो आर्टिकल 176 है इसमें क्या है कि जो गवर्नर होता है उसके स्पेशल एड्रेस की बात की गई है। स्पेशल एड्रेस जो वो असेंबली में करता है अपना, जैसे पहला सेशन जो स्टार्ट होता है हर एक साल का उसमें, और जब भी नया जो असेंबली है वो चुन के आती है तो उसका जो पहला सेशन होता है उसको एड्रेस करता है, तो उसको बोलते हैं स्पेशल एड्रेस। ऐसा ही एड्रेस जो है आर्टिकल 87 में वो कौन करता है? प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट को। तो ये आर्टिकल 176 इसलिए न्यूज़ में, ये जो तमिलनाडु के गवर्नर हैं आर एन रवि, इन्होंने ये एड्रेस डिलीवर करने से रिफ्यूज कर दिया कुछ रीजंस की वजह से। उनको उस जो लिखा हुआ था, क्योंकि ये गवर्नमेंट ही इसको प्रोवाइड करती है, जो भी उनको पढ़ना होता है, जो भी एड्रेस करते हैं वो, वो गवर्नमेंट का ही एक तरीके से लेखा जोखा होता है। तो उनको ये पसंद नहीं आया, उसमें कुछ जो भी है उसकी वजह से इन्होंने मना कर दिया। तो आर्टिकल 176 जो है किससे रिलेटेड है? स्पेशल एड्रेस है गवर्नर का। प्रधानमंत्री ने सूर्य घर योजना शुरू की है दोस्तों। इसमें हर महीने 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली मिल सकेगी। उसमें क्या होगा, ये सोलर रूफटॉप स्कीम है, सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे घरों की छतों के ऊपर और 1 करोड़ घरों में ऐसा किया जाएगा और इससे 300 यूनिट तक बिजली उन्हें मिल सकेगी महीने की। और 75,000 करोड़ की ये योजना है। और इसमें जो है बैंक खातों में डायरेक्टली जो सब्सिडी वगैरह है या लोन है गवर्नमेंट का, वो ट्रांसफ़र किया जाएगा लोगों को। तो ये जो है सूर्य घर योजना शुरू की है, सोलर रूफटॉप स्कीम है ये।
I U H D double S, ये क्या है? Integrated under water harbour defence and surveillance system, और इसको अभी पोर्ट ब्लेयर में नेवी ने लॉन्च किया है। इसके साथ ही प्रिसीजन अप्रोच रडार भी लॉन्च किया है और ये सर्विलांस को बढ़ाने में सहायक होंगे जो ये दोनों के दोनों सिस्टम हैं, जो आसपास का क्षेत्र होता है उसमें। I U H D double S navy ने इसको इनोग्रेट किया है, न्यू डिफेंस सिस्टम है ये एक तरीके का। आर्टिकल 80 ये क्यों न्यूज में है? आर्टिकल 80 राज्यसभा के इलेक्शन हो रहे हैं जैसे, तो राज्यसभा का जो कंपोजिशन है वो किसमें दिया गया है? आर्टिकल 80 में। और इसी में बताया गया है जो उनका इलेक्शन होगा वो भी किस तरीके से होगा, जो, अ, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम जो होता है। तो आर्टिकल 80 में इसके कंपोजिशन के बारे में बताया गया। 238 तो स्टेट से होते हैं, 12 को नॉमिनेट करता है प्रेसिडेंट, लिटरेचर, आर्ट, साइंस और सोशल सर्विस, इन क्षेत्रों से। तो ये 12 होते हैं, 230 ये दोनों को मिलाएँ तो 250 की अभी मैक्सिमम संख्या हमारे इसमें निर्धारित है आर्टिकल 80 में जो बताया है। और इनको जो है राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं उनमें से, अ, एक तिहाई जो है प्रत्येक दूसरे वर्ष एवरी 2 ईयर रिटायर होते रहते हैं और उनकी जगह दूसरे जो है चुनकर आते रहते हैं। इनका कार्यकाल वैसे 6 इयर्स का होता है। तो ये परमानेंट, इसको इसीलिए हम बोलते हैं परमानेंट है ये सदन, लोकसभा की तरह इसका कभी विघटन नहीं होता, ये कभी डिजोल्व नहीं होता। तो ये परमानेंट सदन है हमारा राज्यसभा। तो इस वजह से न्यूज में आर्टिकल 80 में है राज्यसभा के इलेक्शन से रिलेटेड। और इनको चुनते कौन है? इनको चुनते हैं जो राज्यों के विधानसभाओं के चुने हुए मेंबर्स हैं, वो इनको चुनकर भेजते हैं जो इसके मेंबर्स होते हैं। और इसमें जो वोटिंग होती है वो सीक्रेट नहीं होती दोस्तों, ओपन होती है। इसमें इसमें दिखाना पड़ता है, जो भी पार्टी जिसको वोट दे रही है वो अपनी पार्टी के लोगों के वोट देख सकते हैं कि वो दिखाते हैं मैंने इसको वोट डाला है, तो इसमें दिखाना पड़ता है, इसमें सीक्रेट बैलेट नहीं होता है। India dominates BIMSTEC aquatics with 54 medals. ये बिम्स्टेक एक्वेटिक्स ये पहले गेम हुए बिम्स्टेक के, एक्वेटिक्स यानी कि तैराकी वगैरह ये इस टाइप के ये गेम हुए, इसमें 54 मेडल जीते इंडिया ने और टॉप पर आए। और इसमें 54 जो मेडल्स हैं, 19 तो गोल्ड हैं, 27 सिल्वर हैं और 8 ब्रॉन्ज हैं। तो टोटल मिला के 54 मेडल इंडिया ने जीते। बिम्स्टेक क्या है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. कितने मेंबर है इसमें? 7 मेंबर्स हैं इंडिया को मिला के। ये जो आसपास के हमारे मेंबर्स हैं, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, भूटान है, नेपाल है, इंडिया है, तो ये सब मिला के 7 इसमें कंट्री है। और 1997 में इसकी स्थापना हुई थी बैंकॉक थाईलैंड में। और इसकी जो सेक्रेटेरिएट है या इसका हेडक्वार्टर आप कहिए वो कहाँ पर है? ढाका में, बांग्लादेश के ढाका में इसका सेक्रेटेरिएट है बिम्स्टेक का। तो बिम्स्टेक के ये एक्वेटिक्स हुए, एक्वेटिक गेम्स जो हैं उसमें इंडिया ने टॉप किया 54 मेडल्स के साथ।
और ये कहाँ पर हुए? ये इंडिया में ही हुए, इंडिया ही इनका होस्ट है। इस बार जो हुए ये पहले वाले गेम इंडिया में ही हुए। बिहार में ट्रस्ट वोट हुआ अभी, तो बिहार असेंबली के बारे में पूछा जा सकता है कितने मेंबर्स हैं बिहार असेंबली में टोटल मिला के अभी 243 मेंबर्स की असेंबली है बिहार की। बिहार की कैपिटल पटना है। सीएम कौन बने हैं? नीतीश कुमार। दो डिप्टी सीएम बने हैं इसमें, एक तो सम्राट चौधरी और दूसरे जो है विजय कुमार सिन्हा। ये ये दो डिप्टी सीएम बने हैं, एक ये सीएम बने नीतीश कुमार, और इन्होंने ट्रस्ट वोट जो है जीत लिया है बिहार में। 243 की असेंबली है यहाँ। रुपे और यूपीआई ये मॉरिशस और श्रीलंका में भी यूज किए जा सकेंगे। अब इनको रोल आउट कर दिया गया है यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, यानी कि अब आप अगर मॉरिशस और श्रीलंका जा रहे हैं तो आप अपने यूपीआई ऐप से वहाँ पर यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं, या श्रीलंका से कोई इंडिया में आ रहा है तो वो कर पाएगा। तो दोनों देशों में अब इस तरीके का तालमेल हो जाएगा रुपे और यूपीआई को वहाँ पे रोल आउट करने से। इंदिरा गांधी और Nargis Dutt national film awards जो थे, जो दो अवार्ड्स ये दिए जाते थे, Indira Gandhi award for the best debut film of a director, ठीक है, और नरगिस दत्त अवार्ड जो दिया जाता था वो for best feature film on national integration. इन दोनों के नाम चेंज करने का फैसला किया है सरकार ने, और इनका नाम जो चेंज किया जाएगा वो बेस्ट डेब्यू फिल्म कर दिया जाएगा, बस उसको खाली, उसमें कोई नाम नहीं है, Indira Gandhi best debut film नहीं बोला जाएगा, खाली बेस्ट डेब्यू फिल्म अवार्ड 3 लाख का इसमें प्राइज कर दिया गया अब। और इसको जो इंटीग्रेशन, नेशनल इंटीग्रेशन वाला अवार्ड था नरगिस दत्त वाला, इसको क्लब किया जाएगा best film on social issues and best film on environment conservation preservation, इसके साथ में इसको क्लब कर दिया जाएगा। इसके साथ ही जो दादा साहब फाल्के में अभी तक अवार्ड में 10 लाख रुपीज़ मिलते थे उनको बढ़ाकर 15 लाख कर दिया जाएगा। और ये इस बार के जो सेवनटीन्थ नेशनल फिल्म अवार्ड्स होंगे 2022 के, जो 17 नेशनल फिल्म अवार्ड्स हैं उनसे ये लागू कर दिया जाएगा। तो इनके नाम चेंज किए गए हैं दोनों अवार्ड्स के। वेस्ट इंडीज़ के समार जोसेफ को ICC men's player of the month का अवार्ड मिला है और ये पहले ऐसे वेस्ट इंडियन हैं। इसके साथ ही आयरलैंड की ये बैटर है एमी हंटर, इनको वुमेन कैटेगरी में ICC player of the month का अवार्ड मिला है। तो दो हैं ये, जोसेफ और हंटर, इनको ICC player of the month का अवार्ड मिला है इस बार। इंडिया एनर्जी वीक अगले साल दिल्ली में होगा, इस बार कहाँ पे हुआ? गोवा में हुआ, 6 से लेकर 9 तक गोवा में हुआ अभी ये इंडिया एनर्जी वीक। अगले साल होगा 11 से 14 फरवरी के बीच में नई दिल्ली के द्वारका स्थित यशोभूमि में। तो इंडिया एनर्जी वीक। गूगल आया जेमिनी एडवांस। जेमिनी क्या है इसका? एआई चैटबॉट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट। किसका है? गूगल का, जेमिनी। और ऐसे ही एक हमारा क्या है, चैट जीपीटी, जिसको आप बहुत सुनते होंगे, चैट जीपीटी, ये भी एआई चैटबॉट है। ये किसका है? Open AI.
ये किसकी कंपनी है? सैम अल्टमैन। तो गूगल का है जेमिनी एआई चैटबॉट। अंडर 19 वर्ल्ड कप में चौथी बार चैंपियन बन गया ऑस्ट्रेलिया, इंडिया को डिफीट कर दिया है फाइनल में। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप में फोर टाइम चैंपियन बना है ऑस्ट्रेलिया, इंडिया को हराकर। ये उषा किरण खान, ये कौन थी? इनका अभी हाल ही में देहांत हो गया, पद्मश्री से सम्मानित थी और मैथिली की प्रसिद्ध साहित्यकार, मैथिली भाषा की प्रसिद्ध साहित्यकार थी। पद्मश्री से भी इनको सम्मानित किया जा चुका था, इनका हाल ही में निधन हो गया, उषा किरण खान। कतर ने ये फुटबॉल का एशियन कप जीत लिया है और ये जॉर्डन को हराया है तीन एक से फाइनल में। कतर ने एशियन कप खिताब अपनी झोली में डाल लिया है जॉर्डन को हरा के। इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हो रही है? पर्थ, ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में हो रही है, जिसमें हमारे मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो एस जयशंकर है वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो याद रखना है अपने को, पर्थ में हुई है इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस। पद्मश्री पुरस्कार पाने वाले ये पंडित लक्ष्मण भट्ट, इनको इस साल ही अनाउंस किया गया था पद्मश्री अवार्ड, लेकिन अभी दिए जाने थे पद्मश्री अवार्ड, उनसे पहले ही इनका निधन हो गया है। ये गायन से संबंधित थे, ध्रुपदाचार्य थे, ध्रुपद जो होता है उससे रिलेटेड थे ये, तो इनका निधन हो गया। पंडित लक्ष्मण भट्ट तेलंग, इनको पद्मश्री से सम्मानित किया जाना था, इनको अनाउंस किया गया था इस बार जो 26 जनवरी पर, तो इनका उससे पहले ही निधन हो गया है। आज का अपना क्वेश्चन देख लेते हैं, how many total Padma awards. देखो हमने अपना आज का वीडियो भी स्टार्ट किया भारत रत्न से और ख़त्म कर रहे हैं पद्म अवार्ड से। भारत रत्न सर्वोच्च नागरिक सम्मान इंडिया का, उसके बाद कौन से आते हैं? पद्म अवार्ड्स। और इनका रैंक कैसे है? सबसे बड़ा क्या है? पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि टोटल मिला के इस बार 2024 में कितने पद्म अवार्ड्स अनाउंस किए गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आंसर ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में, नेक्स्ट वीडियो में इसको डिस्कस करेंगे। तो पद्म अवार्ड्स तो तीनों आ जाते हैं इसमें, विभूषण, भूषण और श्री। तो इसी के साथ अपना वीडियो आज समाप्त करते हैं यहीं पे, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, have a nice day.